अमरपाटन में सड़क को लेकर ग्रामीण परेशान हैं। मरीज को खाट पर अस्पताल पहुँचाया गया। वहीं आपको बता दें कि मरीज की इलाज के दौरान मौत भी हो गई। बताया जा रहा है कि मरीज देर से अस्पताल पहुँचा, जिसके चलते उसकी मौत हो गई। ग्राम पंचायत इटमा खजूरी ताल का यह मामला है। देखिए, सड़क को लेकर ग्रामीण इतने परेशान हैं कि खाट पर मरीज को ले गए, लेकिन देरी होने के चलते मरीज की मौत हो गई। आजादी के 75 साल बीत चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद कई ऐसे गाँव हैं जहाँ अब भी मूलभूत सुविधाओं के लिए लोग तरस रहे हैं। चलिए, इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नरेंद्र फोन लाइन पर जुड़ गए, उनका रुख कर लेते हैं। नरेंद्र, बेहद लचर सिस्टम है, जिस तरह से तस्वीरें हम देख रहे हैं, आए दिन ऐसी तस्वीरें आती हैं जब ग्रामीण खाट पर ले जाते हैं मरीजों को, और देखिए देरी हो गई, इसके चलते एक मरीज को अपनी जान तक गंवानी पड़ी।
जी शिवांगी, बताना चाहूँगा ये घटना अमरपाटन के ग्राम इटमा खजूरी के ग्राम धतुई की है, जहाँ पर एक व्यक्ति द्वारा फांसी लगा ली गई थी और उसको घायल अवस्था में इलाज के लिए अस्पताल ले जाया जा रहा था, लेकिन इस गाँव में सड़क न होने के चलते लोगों द्वारा इसे खाट पे लादा गया और इसी कच्ची सड़क व कीचड़ से सनी सड़कों से ले जाया गया, जिससे उसकी मौत हो गई। दरअसल ये ग्रामीणों की माने तो इन्होंने पहले भी जनप्रतिनिधियों से सड़क की मांग कई बार की थी, लेकिन आज तक यहाँ पर सड़क नहीं बन पाई है, जिसके चलते ये सिस्टम लाचार की लाचार सिस्टम की तस्वीर सामने आई है, जिसमें खाट में इस घायल अवस्था में युवक को ले जाया जा रहा है और देरी होने के चलते युवक की मौत हो गई। फिलहाल ग्रामीणों का आरोप है कि कई बार इस सड़क की मांग की है, लेकिन यहाँ पर कोई सुनवाई नहीं हो रही है, ना ही सरपंच सुनते हैं ना ही जनप्रतिनिधि सुनते हैं। शुभांगी।
बिल्कुल सही कहा नरेंद्र आपने, जिस तरह से लोग यहाँ परेशान हैं, गाँव में एक सड़क तक नहीं है और उसके चलते एक युवक को अपनी जान गंवानी पड़ी, क्योंकि खाट पर ग्रामीण उसे अस्पताल ले गए, लेकिन काफी देर हो चुकी थी। इधर सिंगरौली से।